Question number seven is 90 men can complete a work in 24 days, working 8 hours a day. तीन क्वांटिटीज जो गिवन है इस क्वेश्चन में हमें वो है फ़र्स्ट लिख रही हूँ मैं मेन जो कि हमें बताया गया है 90 नेक्स्ट हमारे पास है डेज़ 90 मैन वर्क कर रहे हैं 24 डेज़ में। एंड थर्ड हमारे पास है आवर्स जो कि अभी गिवन है 8 फर्दर बोल रहे हैं how many men are required that means ये तो हमारे पास एक्स हो गया। To complete the same work in 18 days days में 18 लिखते हैं। Working seven and half hours a day seven and half को मैं सेवन पॉइंट फाइव लिख रही हूँ, ठीक है? कंफ्यूज नहीं होना है डायरेक्ट लिख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। एक्स तो हमेशा डाउनवर्ड होता है। अब इसे और इसे कंपेयर कर रहे हैं। डेज़ क्या हो रहे हैं? लेस हो रहे हैं। अगर मैं यहाँ लिखूँ लेस डेज़ अगर कोई काम करने में कम दिन लग रहे हैं दैट मीन्स मेन मोर लगे होंगे। सो मोर मेन पहला केस तो हमारा बन गया इनडायरेक्ट तो एरो अपवर्ड्स नेक्स्ट से कंपेयर करते हैं। आवर्स भी लेस हो रहे हैं पहले से। लेस आवर्स अगेन अगर कम आवर्स में काम हो रहा है तो लोग काम करने वाले ज़्यादा होंगे। उन्होंने जल्दी जल्दी कम टाइम में काम पूरा कर लिया होगा। सो मोर मैन अगेन ये भी अपवर्ड एरो लगेगा, क्योंकि इनडायरेक्ट का केस है। अब स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। एक्स अपॉन नाइन्टी ये इक्वल्स वाला होता है, बाकी रिमेनिंग सारे मल्टीप्लाई में। Twenty four upon eighteen multiply eight upon seven point five decimal यहीं रिमूव कर रही हूँ एटी लिख रही हूँ इसे। डायरेक्ट सॉल्व करते हैं क्वेश्चन इजी करने के लिए। Six three times six four times अब फर्दर ये फाइव से हो रहा है, इसे कैंसिल कर देते हैं। Fifteen and sixteen further solve करते हैं इसे। X is equals to four into sixteen divided by three into fifteen multiplied by ninety ये नाइन्टी शिफ्ट किया है। Three one time three thirty time fifteen one time fifteen two times x is equals to final answer आ रहा है four into sixteen into two four into sixteen is sixty four sixty four into two is one twenty eight जो फाइंड कर रहे थे वो यूनिट लगा लेते हैं that is men answer is one twenty eight men.